नमस्कार, आप सभी का हमारे YouTube channel में हार्दिक स्वागत है। हिंदी के बहुत ही प्रसिद्ध लेखक कमलेश्वर जी की कुछ लघु कथाओं को पढ़ते हैं। जो हम पहली लघु कथा पढ़ेंगे उसका नाम है घूंघट वाली बहू। बात वृंदावन की है। मैं मंदिरों में नहीं जाता, देखना हो तो जाने से परहेज भी नहीं करता। कहा गया कि बिहारी जी का मंदिर तो देख ही लीजिए, यानी दर्शन कर लीजिए। गया, पर रास्ते और आसपास की गंदगी से जी घबरा गया। लौट आया। मंदिर न्यास के एक सदस्य, एक पत्रकार मित्र योगेश ने कहा, भाई साहब प्रसाद तो ग्रहण करते जाइए, मैंने घर पर मंगवा लिया है, बच्चों से भी मिल लीजिए। हम घर पहुंचे। देसी घी की बड़ी पूड़ियों सहित इतना अधिक और इतनी तरह का प्रसाद था कि उसे ग्रहण कर सकना असंभव था। निश्चय ही वो गिरधारी बांके बिहारी का भोग होगा। प्रसाद प्राप्त किया, बच्चों से मिले। तभी लंबा घूंघट काढ़े घर की बहू आई। उसने हम दोनों के पांव छुए, हमने भरपूर दुआएं दी। बहू गायत्री के पास बैठ गई। लंबा घूंघट बदस्तूर कढ़ा हुआ था। चलने लगे तो बहू ने फिर पैर छुए। रास्ते में प्रदीप ने बताया, भाई साहब योगेश की पत्नी वृंदावन की नगर पार्षद है। मैं चौंका, बहू नगर पार्षद, वो घूंघट वाली बहू, क्या बात कर रहे हो? अरे मैं ठीक कह रहा हूं भाई साहब, अभी 2-3 हफ्ते पहले ही तो चुनाव हुए हैं। बहू बहुत वोटों से जीती है। अभी हम बाजार से होते हुए मुख्य सड़क की ओर जा रहे थे। प्रदीप ने कहा, वो देखिए भाई साहब, दीवार पर प्रचार पोस्टर चिपका था। घूंघट वाली बहू तेजस्वी मुद्रा में भाषण दे रही थी। अगली कहानी, ताजमहल किसका है? मामला ताजमहल का था, दौर बाजारवाद का था। 3 बाजारवादी सैलानी नौजवान जो हर चीज को, यहां तक कि सभ्यता, संस्कृति और उसके अर्वाचीन स्मारकों तक को निजी संपत्ति बनाना चाहते थे, ताजमहल देखने के बाद अपने 7 सितारा होटल लौट रहे थे। एक ने कहा, ग्रीन रेवोल्यूशन के बाद भी देश में जगह जगह अकाल पड़ता रहता है। मैं इसे खरीद कर अनाज का गोदाम बनाऊंगा ताकि देश में कोई आदमी भी भूखा ना मरे। दूसरे ने कहा, तू बड़ा आदर्शवादी है, बकवास करता है। मैं तो ताजमहल को खरीद कर इसे 7 सितारा होटल बनाऊंगा ताकि मैं और मेरे साथ साथ अपना देश भी थोड़ा मालामाल हो जाए। उन दोनों के साथ चलते हुए तीसरे दोस्त ने कहा, <laughs> <laughs> लेकिन ये सब तो तुम तब कर पाओगे ना जब मैं ताजमहल को बेचूंगा। मैं उसे बेचूंगा ही नहीं। जिन्होंने भी ये बात सुनी थी वे सोच रहे थे कि ताजमहल किसका है। अगली कहानी देखते हैं, लक्ष्मी। दिवाली की रात से पहले वाला दिन। एक करोड़पति मित्र ने अपने लेखक मित्र से कहा, दोस्त, घर के दरवाजे खुले रखना, आज रात लक्ष्मी आएगी। तो लेखक ने कहा, तो दोस्त अपने घर के दरवाजे भी खोल देना, नहीं तो लक्ष्मी निकलेगी कैसे। अगली कहानी, किसान। बाबरी मस्जिद विध्वंस के बाद कश्मीर में भी दंगे हो गए। कश्मीरी पंडितों के मंदिर भी गिराए जा रहे थे। एक मंदिर पर हमले का खतरा देखकर पुजारी भाग गया। एक किसान ने देखा नाराज भीड़ उधर ही आ रही थी। वो मंदिर में घुसकर बैठ गया और कुरान पढ़ने लगा। नाराज भीड़ लौट गई। उसने पुजारी को पुकारा, अरे ओ अयोध्यानाथ, अपने मंदिर को संभालो। अगली कहानी, welcome. Jail में काला बाजारी सेठ पहले से बंद था। एक नया कैदी लाया गया। उसे देखकर कुछ कैदियों को ताज्जुब हुआ। वो इनकम टैक्स कमिश्नर था। काला बाजारी सेठ ने उसे पहचाना, बोला, नमस्ते कमिश्नर साहब, आप वही हैं ना जिसने मुझ पर इनकम टैक्स की रेड की थी? आप भी आ गए, welcome. आइए अगली कहानी पढ़ते हैं, सच्ची घटना। एक पुश्तैनी मालदार लेखक ने अपना एक मकान फोकटी लेखक दोस्त को किराए पर दे दिया। अब वो फोकटी न किराया देता था न घर छोड़ता था। झगड़ा बढ़ गया तो फोकटी दोस्त ने कहा, जाओ जाओ जा, जाके कोर्ट से खाली करवा लो। पुश्तैनी लेखक को गुस्सा आ गया, मुझे कोर्ट जाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, मेरे पास और भी तरीके हैं। पुश्तैनी लेखक ने मोहल्ले के दो गुंडों को पैसे देकर मकान खाली करवा लिया, लेकिन गुंडों ने उस पे अपना ताला डाल दिया। अगली कहानी, जनाजा। हम लोगों की हमदमी दोस्ती और घरेलू घनिष्ठता के बावजूद नोकझोंक भी चलती रहती थी, हंसी मजाक भी।
एक दिन खासी गंभीर मुद्रा में राजेंद्र बोला, यार तुझे नहीं लगता कि राकेश ने अपनी रचना के बल पर नहीं, संपर्कों, ठहाकों, ड्रिंक्स पार्टियों, पंजाबी लॉबी और डिनर राजनीति के सहारे अपने झंडे गाड़ रखे हैं? मैंने कोई प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं की। तू अगर मेरा साथ दे तो, राजेंद्र ने बड़ी गंभीरता से कहा, तो देखते ही देखते इसका जनाजा उठ जाएगा। आखिर मुझे कहना पड़ा, इसमें मेरे साथ देने की जरूरत ही कहां है। तू अगले 6 महीनों में जो कुछ लिखे राकेश के नाम से छपवा दे, वो अपने आप ही मर जाएगा। यहां बात राजेंद्र यादव और मोहन राकेश की चल रही है। राकेश, मोहन राकेश बहुत प्रख्यात लेखक, उनकी बात है। अगली कहानी रिजर्वेशन। बात मंडल कमंडल से होती हुई दलितों, कमजोर वर्गों के रिजर्वेशन पर आ गई। हिंदी साहित्य के सवर्णवादी चरित्र पर भी छींटाकशी चल रही थी। कुछ उत्तेजित दलित लेखक आक्षेप लगा रहे थे कि हमने, यानी मोहन राकेश, कमलेश्वर और राजेंद्र यादव ने नई कहानी की जमीन पर कब्जा कर लिया था और किसी को वहां घुसने नहीं दिया था। साथ ही ये आरोप भी था कि हमारी मानसिकता दलित विरोधी है, आरक्षण विरोधी है। मैंने प्रतिवाद किया, आप ये कैसे कह सकते हैं? नई कहानी के दौर में तो मंडल कमंडल का नाम नहीं था, आरक्षण आदि का सवाल नहीं था। आप तो अब 27% आरक्षण मांग रहे हैं। हमने तो कहानी के क्षेत्र में उसी समय अपने त्रिगुट के सबसे कमजोर वर्ग को 33.3% रिजर्वेशन दे रखा था। अगली कहानी तितली। ईडन गार्डन के खुले मंच पर नृत्य सम्राट उदय शंकर का नृत्य प्रदर्शन था। दर्शकों की भीड़। उदय शंकर तांडव नृत्य प्रदर्शित कर रहे थे। वे नृत्य की ताल और लय में तल्लीन थे। तांडव के प्रलय पक्ष का रौद्र रूप जब आया, तभी नृत्य सम्राट की टांगों के बीच दो तितलियां आकर चक्कर काटने लगीं। कुछ पल तो वे उसी लय में नृत्य करते रहे, पर तितलियों ने अपना नृत्य नहीं रोका तो उदय शंकर ने अपना नृत्य एकाएक रोक दिया। दर्शक अचंभे में पड़ गए। वे समझ नहीं पाए ऐसा क्यों हुआ। तब उदय शंकर ने तितलियों की बात बताते हुए कहा, बड़ी से बड़ी कला स्थगित या खंडित की जा सकती है यदि उससे जीवन विनष्ट या खंडित होता हो। अगली कहानी जेब कतरा। मुकदमा बहुत मामूली था। अदालत में कोई भीड़ भाड़ भी नहीं। दो एक वकील, 3-4 पुलिस वाले, अदालत के कारिंदे, एक चपरासी और एक जेब कतरा। जुर्म भी संगीन नहीं था। मजिस्ट्रेट ने सजा सुनाई, 1 साल की सजा या 1000 रुपए जुर्माना, क्या मंजूर है तुम्हें? जेबकतरा बोला, हुजूर जुर्माना। मजिस्ट्रेट ने कहा, ठीक है, जाके जुर्माना खजाने में जमा करो और रसीद लाकर अदालत में पेश करो। जेबकतरा, हुजूर 1 घंटे की मोहलत दे दी जाए। मजिस्ट्रेट, क्यों? जेबकतरा, हुजूर अरे इतना वक्त तो लग ही जाएगा। मजिस्ट्रेट, ठीक है ठीक है, मुंशी जी अगला केस। जब तक 2-3 मुकदमों की पेशियां हुई तब तक जेब कतरे ने आकर खजाने की रसीद पेश कर दी। उसे रिहा कर दिया गया। वो अदालत को सलाम करके चल दिया। जाते जाते बंद मुट्ठी से उसने उस पुलिस वाले को कुछ थमाया जो उसे पेशी पर लाया था। एक मरियल से वकील ने भीड़ में गुम होते जेब कतरे की तरफ से नजरें घुमाकर मजिस्ट्रेट को देखा। मजिस्ट्रेट ने वकील को बताया, ठीक है, जब पुलिस पकड़कर लाएगी तो फिर सजा दे दूंगा। अगली कहानी पांचों उंगलियां। घटना सच्ची है, किसानों के बेताज बादशाह चौधरी चरण सिंह के जमाने की है। वे भारत के अकेले ऐसे अल्पजीवी प्रधानमंत्री थे जिन्होंने अपने कार्यकाल में कभी सदन का सामना नहीं किया था। प्रधानमंत्री तो वे नहीं रह गए थे, पर किसानों के वे बड़े नेता तो थे ही। प्रधानमंत्री रहते समय कुछ विरोधी छुट भाइयों ने उन पर भ्रष्टाचार के आरोप लगाए थे। एक किसान रैली में वे उन्हीं आरोपों का उत्तर दे रहे थे। अंत में वे हाथ की हथेली दिखाते हुए बोले, अरे कहावत भी है और दुनिया जानती है कि पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। भीड़ में से एक किसान खड़ा हो गया। दोहर में से हाथ निकालकर कौर बनाते हुए वो बोला, पर चौधरी साहब, अरे खाते वक्त पांचों उंगलियां बराबर हो जाती हैं। अगली कहानी आगरा का शोधार्थी। भयानक गर्मी पड़ रही थी।
दिमाग तक पसीज रहा था। उन्हीं दिनों आगरा विश्वविद्यालय का एक शोधार्थी आया। उसने बताया कि वो मेरे कथा साहित्य पर शोध करना चाहता है। निर्देशक महोदय ने उसे आदेश दिया था कि वो मुझसे मिले और कोई अछूता सा विषय लेकर आए। मुझे उस गर्मी में एक ही अछूता सा विषय सूझा। मैंने कहा, देखो भैया, राजेंद्र यादव आगरा के हैं। आगरा के शोधार्थियों पर उनका हक बनता है। एकदम अछूता विषय हो सकता है हिंदी कथा साहित्य में हंस और कंस। उसकी आंखें चमकी। मैंने उसकी सुविधा के लिए और खुलासा कर दिया। आधुनिक कथा यथार्थ और पत्रकारिता के परिप्रेक्ष्य में आप हंस और कंस के संबंधों का विवेचन कीजिए। कथा साहित्य और जातिवाद के समीकरणों का विश्लेषण कीजिए, क्योंकि राजेंद्र यादव तो यादव हैं ही, कंस भी यादव था। दोनों का भाषा क्षेत्र भी एक है, दोनों की मानसिक अपेक्षाएं भी एक हैं। और आगे बढ़कर आधुनिक काल में आते हुए हंस के स्त्रीवाद और कथालोचना के ठाकुरवाद का तुलनात्मक अध्ययन भी किया जा सकता है। शोधार्थी की आंखों की चमक और बढ़ गई। वो बोला, सर है तो एकदम अछूता विषय। हमारे निर्देशक सर राजेंद्र यादव जी के प्रशंसक भी हैं। सर अगर राजेंद्र यादव जी का पता और फोन नंबर मिल जाता तो। मैंने उसे फौरन पता और फोन नंबर थमा दिया। वो धन्यवाद देता हुआ प्रणाम करके चला गया। आइए आखिरी कहानी पढ़ लेते हैं, वायरलेस। संसार के पुरातन वेत्ताओं की अंतर्राष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस मिस्र की राजधानी काहिरा में चल रही थी। भारत में ये हिंदुत्ववादी शक्तियों की सत्ता का दौर था। पुरातन गौरव के गुणगान और पुरानों को इतिहास सिद्ध करने का तूफानी अभियान चल रहा था। उस कॉन्फ्रेंस में भारतीय पुरातन वेत्ताओं की मंडली भी भाग ले रही थी। मिस्र की सभ्यता और उसकी प्राचीनता पर भाषण देते हुए वहीं के एक पुरातन विद ने कहा, लगभग 10 वर्ष पहले नील नदी के दक्षिणी इलाके में हमारी टीम ने लगभग 1000 फीट गहरी खुदाई की। कुछ प्राचीन अवशेष, मिट्टी के बर्तनों के टुकड़े आदि बड़ी संख्या में वहां से बरामद हुए। सबसे महत्वपूर्ण एक साक्ष्य मिला, वो आज के बिजली जैसे तार की तरह था। वो गल गया था, पर कई स्थानों पर उसके टुकड़े मिले।
आप कहना क्या चाहते हैं? किसी ने उस पुराविद को टोका। यही कि अभी निश्चित तौर पर तो नहीं कहा जा सकता, पर अनुमान के आधार पर शायद यह कहना अनुचित नहीं होगा कि 2500 वर्ष पहले हमारे यहां टेलीग्राफ जैसी कोई चीज रही होगी। भारतीय पुराविद खामोश कैसे बैठ सकते थे? टीम के नेता ने अध्यक्ष से बोलने की इजाजत मांगी। इजाजत उन्हें मिल गई। वे बोले, मैं भारत का प्रतिनिधि हूं। आप जैसे संसार के विख्यात पुराविदों के समक्ष मैं पुरातन भारतीय सभ्यता का एक प्रमाणिक साक्ष्य रखना चाहूंगा। हमारे अन्वेषक पुराविदों ने विंध्याचल पर्वत के क्षेत्र में 1000 फुट गहरी नहीं बल्कि 2000 फुट गहरी खुदाई की। हमने धरती की कई परतों की खुदाई की और सर्वेक्षण किया। वहां कोई विशेष अवशेष हमें प्राप्त नहीं हुए। तो आप कहना क्या चाहते हैं? किसी ने टोका। यही कि कोई भी अवशेष न मिलने से यह प्रमाणित होता है कि 3000 वर्ष पहले हमारे यहां वायरलेस था। धन्यवाद। कई कहानियां बहुत स्पष्ट हैं, कई कहानियों को आपको 2-3 बार कई बार सुनना पड़ेगा तो आप समझ पाएंगे, क्योंकि कई बातें बहुत कटाक्ष में होती हैं, व्यंग में होती हैं, छायावाद में होती हैं। कई कहानियों के लिए आपको कई विषयों को जानना पड़ेगा। तो साहित्य की यही खूबी होती है, खासियत होती है कि ये आपका सिर्फ मनोरंजन नहीं करती, ज्ञानवर्धन भी करती है, कई बातें समझाती भी हैं। चलिए, मुलाकात होगी अगले वीडियो में। जय हिंद।